डियर स्टूडेंट्स, मैं आज इस वीडियो में एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन को डिस्कस करने वाला हूँ जो WBCHSE Board की तरफ से आई है। ये नोटिफिकेशन 11 क्लास के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब आप लोगों को जैसे कि पता है कि हाल ही में सेकेंड ऑफ मे को रिजल्ट हुआ माध्यमिक परीक्षा का, तो अब जल्दी ही जो है 11 क्लास में एडमिशन होने वाला है। जैसे कि आप लोगों को ये भी पता है कि 11 में इस बार जो है सेमेस्टर वाइज एग्जामिनेशन होगा। ओके, जैसे कि इस बार सिलेबस बदल चुका है, नई तरीके से उसको इंट्रोड्यूस किया गया और, और एग्ज़ाम जो है सेमेस्टर वाइज लिया जाएगा। और 11 जो है दो सेमेस्टर पर बेस्ड है, सेमेस्टर वन सेमेस्टर टू, और जो 12 है वो दो सेमेस्टर है, और सेमेस्टर थर्ड सेमेस्टर फोर्थ। तो आप लोग कह सकते हैं कि एच एस के चार सेमेस्टर है, चार फाइनल एग्ज़ाम्स होंगे। तो आप लोग को ये चीज़ पहले ही पता है, मैंने इसके बारे में वीडियो बना दिया है। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि कोई भी सब्जेक्ट को 11 में चूज़ करने के लिए, इलेक्टिव सब्जेक्ट को चूज़ करने के लिए हमको माध्यमिक परीक्षा में किस सब्जेक्ट में कितने मार्क्स चाहिए, तभी हम उस सब्जेक्ट को या जो भी सब्जेक्ट हम चूज़ करना चाहते हैं उसको हम चूज़ कर सकते हैं। तो हमारे माध्यमिक परीक्षा में किस सब्जेक्ट में आ, कितने परसेंटेज होनी चाहिए, तभी हम उस सब्जेक्ट को 11 में 11 क्लास में चूज़ कर सकते हैं, एच एस में चूज़ कर सकते हैं। तो उसको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। जैसे कि यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन में बताया गया है, This is to notify that in order to be eligible for opting for an elective subject, elective subject को चूज करने के लिए जो कॉलम टू में दिया गया है, as specified in the column 2 of the table below, a student must uh, obtain minimum percentage. उसमें कुछ Minimum Percentage चाहिए, जो भी कॉलम 2 में जो भी सब्जेक्ट है उस सब्जेक्ट को ऑप्ट करने के लिए, उस सब्जेक्ट को चूज करने के लिए एज ए इलेक्टिव सब्जेक्ट, तो कुछ परसेंटेज होनी चाहिए तभी हम उस सब्जेक्ट को चूज कर सकते हैं। Okay, in the subject as noted in the column 3 of the table. तो सबसे पहले देखते हैं कॉलम 2 में इलेक्टिव सब्जेक्ट है जो 11 में हम चूज करने वाले हैं, और कॉलम 3 में देखिए क्या है, minimum percentage of marks to be obtain the Madhyamik Pariksha for equivalent examination. माध्यमिक परीक्षा का और एक नाम है इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन। तो माध्यमिक परीक्षा में uh, उतने परसेंटेज होनी चाहिए जो दिखाया गया यहाँ पर, तभी हम उसको चूज कर सकते हैं। सबसे पहले देखिए कॉलम 2 में मैथमेटिक्स। तो मैथमेटिक्स में मैथमेटिक्स को चूज़ करने के लिए 11 में चूज़ करने के लिए हमको क्या चाहिए, माध्यमिक में हमको मैथमेटिक्स में मिनिमम 35% होनी चाहिए। तो ऑफकोर्स आप लोगों को, आप लोगों में से बहुत सारे जो है 35% से ज़्यादा ही होगा, तो मिनिमम क्या है 35% होनी चाहिए, तभी हम मैथमेटिक्स को ले सकते हैं। और स्टैटिस्टिक्स ये भी तो मैथमेटिक्स में आता है, तो माध्यमिक में इसमें भी 35% मैथमेटिक्स में चाहिए। उसका बायोलॉजिकल साइंस, बायोलॉजिकल साइंस का मतलब होता है लाइफ साइंस, तो माध्यमिक में लाइफ साइंस में कितने परसेंट होने चाहिए, 35% होने चाहिए, तभी हम बायोलॉजिकल, बायोलॉजिकल साइंस ले सकते हैं या बायो, बायो ले सकते हैं। उसके बाद देखिए फिजिक्स, तो फिजिक्स को हम तभी ले सकते हैं थर्टी फाइव परसेंट होनी चाहिए फिजिकल साइंस में। केमिस्ट्री फिजिकल साइंस में थर्टी परसेंट होनी चाहिए। ज्योग्राफी, तो टेन में भी ज्योग्राफी है, तो ज्योग्राफी को लेने के लिए थर्टी फाइव परसेंट होनी चाहिए। कंप्यूटर साइंस, तो कंप्यूटर के लिए मैथ चाहिए, तो मैथमेटिक्स में थर्टी फाइव परसेंट होनी चाहिए। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जैसे कि आप लोगों को पता है अभी जो है एआई का दौर है, एआई मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो इस सब्जेक्ट को चूज़ करने के लिए ये न्यू सब्जेक्ट लॉन्च किया गया। जैसे कि मैंने इससे पहले वीडियो बनाया था कि कुछ कुछ न्यू सब्जेक्ट जो है इंक्लूड किया गया है न्यू सिलेबस में। तो एआई के बारे में अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो ये सब्जेक्ट को ले सकते हैं। तो मैथमेटिक्स में इसके लिए थर्टी फाइव परसेंट होनी चाहिए। डेटा साइंस, ये भी इंटरनेट रिलेटेड है, तो मैथमेटिक्स में थर्टी फाइव परसेंट होना चाहिए। साइबर सिक्योरिटी, साइबर मतलब जो सिक्योरिटी है अलग अलग इंटरनेट इंटरनेट के अलग अलग मीडिया में अलग अलग सोर्स में, तो उसमें मैथमेटिक्स में थर्टी फाइव परसेंट चाहिए। अकाउंटेंसी जो बैंक में होते हैं, बैंक में काम आते हैं, तो मैथमेटिक्स में थर्टी फाइव परसेंट होनी चाहिए। कॉस्टिंग एंड टैक्सेशन, कॉस्टिंग के बारे में जानने के लिए, टैक्सेशन, टैक्स, अलग अलग डिफरेंट टाइप ऑफ टैक्स के बारे में जानने के लिए अगर ये सब्जेक्ट को लेना चाहते हैं तो हमको मैथमेटिक्स में थर्टी फाइव परसेंट होनी चाहिए। तो तो इस वीडियो में हम लोगों ने ये सीखा कि जो भी सब्जेक्ट हम चूज़ करना चाहेंगे, जो कॉलम टू में दिया गया है, उस सब्जेक्ट को चूज़ करने के लिए माध्यमिक में ये सब सब्जेक्ट में कितने परसेंटेज होनी चाहिए, तो ये हम लोग जान पाए। तो आई होप आप लोग समझ चुके होंगे, तो आप लोगों को आइडिया होगा। और मैं उम्मीद करता हूँ कि जितने भी बच्चे हैं वो सारे इन सब्जेक्ट में जो है थर्टी फाइव परसेंट थर्टी फाइव परसेंट से ज़्यादा ही परसेंटेज होंगे।